और उत्तर काश्य से खबर जा रही है जहांपर मौसम साफ होने के साथ ही आग की घटनाई भी लगातार अप सामने आ रही है बारिश कम होने से बनों में आग लगने का संकट गहरा गया है इस बार सर्दियों में लगातार जंगलों में आग विक्राल रूप लेती दिखाए अपर यमुनावन प्रभाके जंगलों में ये आग लगी हुई है तो लगातार आग की धदक से पूरा जंगल जल रहा है इस बार अच्छी बारिश नहीं हुई है मौसम भी सोहाना नहीं रहा है बरबारी भी उसे साप से कम हुई है जिसके विज़े से आग लगने की ये घ अंबरबारी नाम मात्र बारिश होने के कारण जंगल सर्द्यू की शुर्वात से ही सो लग रहे है वन विभाक के लिए इस बार फाइर सीजन में वनों को आग से बचाना चुनावती से कम नहीं होगा इस फाइर सीजन में जंगलों में आग लगने की आशन का ज्यादा दे उत्तरकैशी से बलवीर परमार और बागिश्वर से सुश्मिता थापा इस वक्त महर साथ जुड़ गई हैं सुश्मिता पहले आप ही बताईए कि बड़ी चुनावती सामने आ रही है हर बार हमने देखा कि गर्मियों की सीजन में ये चुनावती आती थी जब जंगल में बड़ी तेजी से पहलती थी लेकिन इस बार ठंड के सीजन में हमने देखा कि आग कई-कई जंगलों में तो बुझी नहीं आकर इसके पीछे क्या वज़ा है और क्या दिक्कत आ रही है इस जंगलों की आग को बुझाने में जी देखे जब सर्दियों के सुरुवात हुई तब से लेकर अब तक लगातार जंगलों में आग जारी है और अधिकारिक तॉर पर पंदा फरवरी से जो फायर सीजन स्टार्ड होता है तो जिसको लेकर बनविभागे को बे तयार हो गया है और उसमें हम देख रहे हैं कि जो पुल सर्दियों के सीजन में थे उसमें जंगलों में आग लगी हुई थी उसके बाद अब जो फायर सीजन सुरू हो गया है तो बनविभाग के लिए एक बड़ी चुनाथी सामरे आ रही है किस तरीके से वह इस सीजन में इस आग से निप्तेगी इसके लेकर बनविभ में छे रेंज हैं चहांपे नबे वाचरों की संख्या बढ़ा दी गई है ताकि 24 घंटे जो यह फायर वाचर है इसमें जंगलों की आग लग लग रही है उनको देख सके और लगातार इसमाल लग सुके और लगातार आग लगने के कारण से आस पास हम देख रहे हैं कि घा जंगलों में पड़ा हुआ है सुकी घास है और भी तीजी के साथ आग जंगलों में फैल रही है बलभी अगर अभी यह हाला थे तो फिर गर्मी में तो और जादा दुश्वारियां बढ़ जाएंगी बिल्कुल जिस तरह से बारिस नहीं हुई है ना मातर की बारिस हुई है और अगर इसी तरह का मौसम आगे रहता है तो जो हमारी जो अधिकारें से बात हुई है तो उनको भी आसंका है कि जो आग होगी विक्राल होगी और जो वन संपदा है उसको बड़ी मातरा में नुक् करी है वह भी कम होगी क्योंकि हमने देखा कि दिसंबर जनवरी में जो जंगल थे सुलग रहे थे और जो वन संपदा को नुक्सान पहुंच रहा था इसके लावा अभी भी जो जो आग की घड़ना है जैसे ही धूप पड़ रही है तो आग की घड़ना है फिर सामने आ रही ह और अगर इसी तरह का मौसम रहता है बारिस नहीं होती है रात नहीं मिलती है तो कहीं न कहीं बड़ी वन संपदा को नुक्सान पहुचेगा जिसको लेके वन विवाग में चिंता देखी जारी है और चिंता के बाद भी है क्योंकि उत्राखन तो अपने वन संपदा के नौर्थ डिविजन जरूरी करमचारियों को भारी कमी चेल रहा है आग बुचाने में एहम रोल अदा करने वाले वन दरों का और वन रक्षक जैसे जरूरी पदों पर भी भारी टोटा है कुमाओं के अल्मोडा, पिथोरागड, बागेशपर और चंपावत जिलों का नौर्थ डिविजन जहां वन संपदा से भरपूर है वहीं इस डिविजन में आग की खटनाएं भी बरसाती सीजन को छोड़ कर जम कर होती है लेकिन हैरानी इस बात की है कि आग पर कावू पाने के जरूरी साधन इस डिविजन के पास नौ के बराबर है डिप्टी रेंजर से लेकर बन दारोगा और बन रक्षक की यहां सैक्वलों पत खाली है हालत यह है कि साल कम बारिश होने से सर्दियों में भी जंगल धदक रहे है इस डिविजन में वन रक्षक के 474 पद है लेकिन पदों के मुकाबले मात्र 297 में ही तैनाती हो पाई है जबकि वन दारोगा के 348 पद स्विक्रत हैं लेकिन मौझूद हैं सिर्फ 281 कुछ ऐसा ही हाल डिप्टी रेंजर का है डिप्टी रेंजर के यहां 60 पद हैं जिन में 21 पद खाली पड़े है जबकि इस बार सिर्फ सर्दियों में ही सैक्डों हेक्टेर जंगल जलकर खाक हो चुके हैं विंटर में फायर का इंसिडेंसेस पूरा उत्राखंड में बढ़ा है खास कर थोड़ा सा मध्य और उच्ची हमालवी वाला खेतर में बढ़ा है इसका मुख्या एक कारण यही है कि इस साल विंटर में बिलकुल बारिस नहीं है पहालो में फॉरिस्ट फायर की सबसे अधिक खटनाएं मई से जून मध्य की बीश होती है ऐसे में तैह है कि आने वाले तिनों में जंगल में लगी आग और अधिक धदकने वाली है लेकिन एहम सवाल ये कि जब विभाग में जरूरी लोग ही नहीं हैं तो आग काबू में आखिर कैसे आएगी गोविंद पाटनी के साथ पिधोरागर से विजय वर्धन उपरेती की रिपोर्ट और यहां पर रूखेंगे चोटे से ब्रेक के लिए लेकिन ब्रेक पे जाने से पहले देख लेते हैं पहार टॉप टेप मैला अपराधियों के खिलाब धामी सरकार में सब्सक्त कारवाई की है और बड़ी नजीर पेश की है काशिपूर में चात्र पर चात्रा पजालेवा हमले में आरूपी फर्दीन के खार पर बुल्डूजर की कारवाई की गए तेन दिन पहले फर्दीन ने कोचिंग सेंटर जा रहे एक चात्रा पर धारतार हत्यार से हमला कर कमी रूप से खाल कर दिया था उपनल करमचारियों का विभन्न मांगू को लेकर पिथोरा गड़ में धना जारी है करमचारियों का आरोप है कि सरकार नम्भी समय से उनकी साथ स्वातिला पेवार अपना रहे है आयोध्या में राम मंदिर दर्शन के लिए हरद्वार से गुरुवार को दूसरी आस्था स्पेशल ड्रेन रवाना हुई जिसे सांसर निशंक ने हर जंडी दिखाकर रवाना गया बागेश्वर में कुछ साल पहले अस्थेत्व में आये रोडवेज डीपो के हालत नहीं सुधर पा रही डीपो में खड़ी कई वसे बिमार हैं जो यात्रियों के लिए मुसीबत बन रगी है रूदर प्रियाग में चारधा म्यात्रा मार्ग पर एक दरजन ऐसे स्लाइडिंग जून है जो यात्री काल के दोरान मुसीबत का सबब बन जाते हैं और हलकी सी बारिश से बुल्डर गिरने लगते हैं हरदवार में पुलिस ने नावालिक प्रेमिका के हत्या करने वाली युवक को गिरफ्तार कर लिया निकाख के लिए दबाव बना रही प्रेमिका से पीछा चोड़ाने के लिए युवक ने गला दबा कर उसकी हत्या कर दी रोदर प्रियाग में के दानाथ यात्रा के कई पड़ावों का निरिफ्षन किया और यात्रा शुरू होनी से पहले सभी विवस्ताई सुनुश्चित करने के निर्देश लिए अल्मोडा जिले के दिखाठ पुलिस ने 70 किलू गांजी के साथ एक व्यक्ति को किरफतार कर लिया है आरोपी गाज़ाबाद कर रहने वाला है और कार में गांजी की तसकर दिया करता रहा है कोड़वार पोलिस ने साड़िप चार लाग के अवैद स्मैक के साथ दो तस्करों को किरफ्तार किया जो बरेली से स्मैक लाकर कोड़वार के असपास की हिवाओं को पेचा करते थे रुड़के के पिरान कलियर में दर्गा परिसर में दुकानदा धरने पर बैठ गए लोगों की मांग दर्गा प्रबंधन को हटाने के साथ नियाज कठे का निरस्त करने की भी है